Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी इन सिंपल सी लेसेस का यूज़ करके एक बहुत ही खूबसूरत और ब्यूटीफुल kurti neck design. तो ये मैंने दो डिज़ाइन में पतली वाली लेस ली है, ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगी। और ये मेरी रेयॉन की प्लेन कुर्ती है जिस पे मैं नेक बनाऊंगी। इसकी मैंने पहले से कटिंग करके रखी हुई है। अब हम नेक की कटिंग करेंगे। तो ये मैंने बुकरम ली है। सबसे पहले इसको बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने साढ़े चार इंच रखी है, लंबाई मैंने सत्रह इंच ली है। अब इस पर नेक की कटिंग करेंगे। तो नेक की चौड़ाई मैं सवा तीन इंच ले रही हूँ और यहाँ से ऐसे नेक की गहराई में साढ़े सात इंच ले रही हूँ। अब यहाँ पे एक साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएंगे और इस निशान से बाहर की तरफ हम आधा इंच पे निशान लगाएंगे और अब हम नेक का शेप देंगे। तो नेक की गहराई और चौड़ाई आप अपने मेजरमेंट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। हमने जो बीच में लेस लगानी है उसको नापना है। तो देखिए ये मेरी लेस आधा इंच से भी कम है, तो आधा इंच से भी हम एक सूत कम ही रखेंगे और इसको दो भागों में बांटकर ऐसे निशान लगा लेंगे। अब हमने यहाँ पे पौना इंच की दूरी पर निशान लगाना है और नीचे से भी हमने पौना इंच की दूरी पर ही लगाना है। जितना हमने यहाँ पे लगाया है उतना ही नीचे लगाएंगे। और अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ से आपको फिनिशिंग से कटिंग करनी है। अगर आपकी मार्किंग थोड़ी बहुत टेढ़ी मेढ़ी है तो कटिंग आपको बिल्कुल फिनिशिंग से करनी है। मार्किंग को छोड़कर भी आप कर सकते हैं बिल्कुल फिनिशिंग से, क्योंकि ये नेक हमारा बाहर की तरफ नज़र आएगा, तो इसलिए आपको नेक में फिनिशिंग से कटिंग करना बहुत ज़रूरी है। और अब हमने जो बीच में ये गैप रखा है इसकी कटिंग करेंगे। तो ये लीजिए कटिंग मैंने कर ली है। अब इसको हम एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर चिपका लेंगे। तो ये मैंने अपनी कुर्ती में से एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है और इसके ऊपर प्रेस से चिपका लेना है। तो ये मैंने प्रेस से चिपका लिया और मैंने दोनों साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग कर दी। और यहाँ से मैंने कपड़ा वैसे ही रखा है। यहाँ से मैंने कपड़े को देखिए इसके ऊपर ऐसे फोल्ड करके प्रेस कर लिया है और ये मैंने चारों तरफ से फोल्ड कर लिया और बीच में से भी मैंने यहाँ से इसको फोल्ड कर लिया और यहाँ से मैंने वैसे ही रखा है। तो अब हमने इसके ऊपर लेस अटैच करनी है। तो ये वाली लेस मैं बीच सेंटर में लगा रही हूँ, तो हम लेस की कटिंग कर लेंगे। और अब हमने नेक को ऐसे सीधा रखना है और यहाँ पे लेस को देखिए ऐसे अटैच करना है। जितना हमारा कपड़ा है, कपड़ा से भी आपको लेस थोड़ी ज़्यादा ही रखनी है ऊपर की तरफ और ऐसे करके आपको फिनिशिंग से सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे जो दोनों साइड की किनारी है इसको हम दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। जो लेस की किनारी है इसको दबाते हुए, ये देखिए।
तो ये मैंने लेस को इस तरीके से अटैच कर लिया है। अब यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा लेस है इसकी कटिंग कर देंगे और अब हम इसको अपनी कुर्ती के ऊपर अटैच करेंगे। तो कुर्ती को हम ऐसे उल्टी साइड से रखेंगे। ये देखिए, ये उल्टी साइड है और नीचे की तरफ सीधी साइड है। अब नेक को हमने इसके ऊपर ऐसा रखना है, नेक को भी उल्टा करके ही रखना है। ऐसे मिलाते हुए रखेंगे बीच सेंटर से और यहाँ पे मैं एक पिन लगा दूंगी और एक साइड से मैं इस पे सिलाई लगाना शुरू करूंगी। तो सिलाई हमने बुकरम के बराबर लगानी है, बुकरम के ऊपर भी नहीं लगानी है और बुकरम से दूर भी नहीं लगानी है। तो ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब यहाँ से हम कपड़े की कटिंग करेंगे और यहाँ पे हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे। ध्यान रहे आपकी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। तो ऐसे कट लगाने के बाद में अब हम नेक को ऐसे सीधी साइड में पलट देंगे और ऐसे पलट के हमने इसकी किनारी पे एक सिलाई लगा लेनी है। हमारी किनारी पर सिलाई लग चुकी है। अब हम बाहर वाली किनारी पर सिलाई लगाएंगे। और अब हम इस पे ये वाली लेस अटैच करेंगे। तो इस तरह से रखनी है और इसकी किनारी पर हमने सिलाई लगा लेनी है। ध्यान रहे आपको धागा भी वाइट कलर का ही लेना है। ये देखिए, तो इस तरह से हम इस लेस को अटैच कर लेते हैं और फिर मैं आपको पूरा नेक का लुक दिखाती हूँ। अटैच होने के बाद में हमारा जो Neck Design है बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हो कितनी फिनिशिंग के साथ में कितना सुंदर और beautiful Neck Design बन के तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये Neck Design और ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। देखिए फ्रेंड्स, हमने जो इस नेक में बीच में ये लेस लगाई है, इसमें भी नीचे से आपका कुछ नहीं दिखेगा क्योंकि नीचे की साइड इसमें कपड़ा है और ऊपर से ये हमारा डिज़ाइन दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट्स करें। अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करें। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आज के लिए बस इतना।